दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel beyourmoneymanager और आपके फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने से जुड़ी एक और जानकारी के साथ हाजिर हूं मैं, यानी आपका मनी मित्र रजनीश कांत। दोस्तों, अगर आप देश के सबसे बड़े bank State Bank of India यानी SBI में FD कराने जा रहे हैं तो FD पर मिलने वाली नई ब्याज दर जान लें, क्योंकि SBI ने FD ग्राहकों को जबरदस्त झटका दिया है। SBI ने दो करोड़ तक की FD, जिसको रिटेल टर्म Deposit कहते हैं, पर ब्याज दर में शून्य दशमलव एक शून्य से लेकर के शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत तक कटौती कर दी है। वहीं दो करोड़ से अधिक की FD, जिसको बल्क टर्म Deposit कहते हैं, पर ब्याज दर में शून्य दशमलव दो पाँच प्रतिशत से लेकर के शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत तक की कटौती कर दी है। यानी कह सकते हैं कि FD पर मिलने वाले ब्याज दर अब शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत कम ब्याज देंगे। हालांकि बैंक ने सात से पैंतालीस दिनों तक की FD पर ब्याज दर में कोई बदलाव नहीं किया है। नई ब्याज दरें 10 फरवरी 2020 से लागू होंगी। इससे पहले 10 जनवरी 2020 को FD पर ब्याज दर में शून्य दशमलव एक पाँच प्रतिशत की कटौती की थी। वहीं 10 नवंबर 2019 से FD पर ब्याज दर में शून्य दशमलव सात पाँच प्रतिशत की कटौती की थी। नई दर नई FD और मैच्योर हो चुकी FD के रिन्यू कराने पर लागू होगी। सीनियर सिटीजन यानी जिनकी उम्र 60 साल या उससे अधिक है, SBI पेंशनर्स को पहले की ही तरह आम नागरिकों के मुकाबले सालाना शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत ज्यादा ब्याज मिलता रहेगा। तो अब जान लेते हैं कि किस अवधि की FD पर कितना ब्याज मिलेगा आम नागरिक को और सीनियर सिटीजन और पेंशनर्स को। तो सात से पैंतालीस दिनों की FD पर आम नागरिक को चार दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा, वहीं सीनियर सिटीजन को पाँच प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। छियालीस से लेकर के एक सौ उन्यासी दिनों की FD पर आम नागरिक को पाँच प्रतिशत जबकि सीनियर सिटीजन को साढ़े पाँच प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। एक सौ अस्सी दिनों से लेकर के दो सौ दस दिनों तक की FD पर आम नागरिक को साढ़े पाँच प्रतिशत जबकि सीनियर सिटीजन को छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। दो सौ ग्यारह दिनों से लेकर के एक साल तक की FD पर आम नागरिकों को साढ़े पाँच प्रतिशत जबकि सीनियर सिटीजन को छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। एक साल से लेकर के दो साल तक की FD पर आम नागरिक को सालाना ब्याज छह प्रतिशत, वहीं सीनियर सिटीजन को साढ़े छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। दो साल से लेकर के तीन साल तक की FD पर आम नागरिक को छह प्रतिशत जबकि सीनियर सिटीजन को साढ़े छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। तीन साल से लेकर के पांच साल तक की FD पर आम नागरिक को छह प्रतिशत, वहीं सीनियर सिटीजन को साढ़े छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। पांच साल से लेकर के दस साल तक की FD पर आम नागरिक को छह प्रतिशत, वहीं सीनियर सिटीजन को साढ़े छह प्रतिशत सालाना ब्याज मिलेगा। ये SBI वेबसाइट से ली गई है। तो अगर आप FD करने जा रहे हैं तो SBI की भी नई ब्याज दर जान लें और दूसरे बैंकों को भी नई ब्याज दर जान लें, और जहां पर आपको ब्याज बेहतर मिल रहा है वहां पर FD कराने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा।
अब हालाँकि FD कराने वालों को SBI ने झटका दिया है, लेकिन जो लोन लेना चाहते हैं SBI से या जिन्होंने लोन लिया हुआ है उनके लिए अच्छी खबर है। SBI ने एमसीएलआर पर आधारित लोन की ब्याज दर में शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत की कटौती की है। कटौती के बाद एक साल के एमसीएलआर पर ब्याज सालाना सात दशमलव नौ शून्य प्रतिशत से घट करके सात दशमलव आठ पाँच प्रतिशत हो गया है। नई कटौती 10 फरवरी 2020 से लागू। बैंक की इस वित्त वर्ष में एमसीएलआर पर ब्याज दर में लगातार नौवीं कटौती है। अगर फरवरी 2019 से लेकर के फरवरी 2020 तक एमसीएलआर पर ब्याज दर में कटौती की बात करें तो वह शून्य दशमलव सात शून्य प्रतिशत हो गई है, यानी एक साल में शून्य दशमलव सात शून्य प्रतिशत की कटौती की गई है एमसीएलआर पर आधारित लोन की ब्याज दर में SBI के द्वारा। तो चलिए जान लेते हैं, अगर आप लोन लेने जा रहे हैं एमसीएलआर पर तो कितना कितना ब्याज देना पड़ेगा। तो रात भर के लिए यानी ओवरनाइट अगर आप लेते हैं तो सात दशमलव छह प्रतिशत सालाना ब्याज देना होगा। एक महीना के लोन पर सात दशमलव छह प्रतिशत, तीन महीने के लोन पर सात दशमलव छह पाँच प्रतिशत, छह महीने के लोन पर सात दशमलव आठ आठ प्रतिशत, एक साल के लोन पर सात दशमलव आठ पाँच प्रतिशत, दो साल के लोन पर आठ दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत और तीन साल के लोन पर आठ दशमलव एक पाँच प्रतिशत ब्याज देना होगा। तो FD कराने वालों को झटका और लोन लेने वालों के लिए तोहफा दिया है SBI ने। तो चलिए बीयोरमनीमैनेजर में आज इतना ही, लेकिन अपने फाइनेंशियल सफर को सुहाना बनाने के लिए देखते रहिए अपना YouTube channel beyourmoneymanager और पढ़ते रहिए Hindi financial blog beyourmoneymanager dot blogspot dot com. और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें और पैसों से जुड़े हुए कोई भी सवाल हो तो जरूर पूछे। आपका कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।